उनको लगता है कि भैया हमारी सर्जरी आज हुई तो हम कल से रनिंग करना स्टार्ट कर दें। सेकेंड वीक में मुझे हल्का सा पेन होने लगा। जैसे एक बोलते हैं ना कि चलने में जो उनकी चाल होती है वो ऐसे रह जाती है या ऐसे रह जाती है, मतलब थोड़ा बहुत उसमें फ़र्क रहता है। वो लोग ये Namaskar Dosto, आज हम बात करने वाले हैं क्या चीज़ें अवॉइड करके आप अपनी ACL reconstruction and meniscus repair surgery को सक्सेसफुल बना सकते हैं। अब सबसे पहली चीज़ जो मिस्टेक होती है जो लोग अवॉइड नहीं करते वो क्या होता है कि जैसे आपकी सर्जरी हुई, अब सर्जरी होने के बाद होता क्या है कि मेन इसमें जो मेडिसिन होती है ना, मैं उसको मेडिसिन ही बोलता हूँ, वो होती है आपकी फ़िज़ियोथेरेपी। अगर आप अच्छे से फ़िज़ियोथेरेपी फॉलो नहीं करोगे तो आपको पेन की या वीकनेस की या स्ट्रेंथ की शिकायत रहने वाली है। अब लोग क्या करते हैं कि उनकी आपकी सर्जरी हुई, सर्जरी होने के बाद उन्होंने एक्सरसाइज फॉलो नहीं करी। अब एक्सरसाइज आप नहीं करोगे और उनको पता क्या लगता है कि मतलब अपने आप ठीक हो जाएगा। अगर आपके दिमाग में भी ये चल रहा है कि मैं एक महीना दो महीने एक्सरसाइज कर लूँगा और मैं फिर ठीक हो जाऊँगा, तो इस गलतफहमी से आप बाहर आ जाइए। बीइंग अ ACL patient, ये चीज़ मैंने जो एक्सरसाइज थी मेरे दिमाग में था कि स्टार्टिंग से एक्सरसाइज ही मेरे को ठीक कर सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर ने मुझे एकदम क्लियर कर दिया था कि अगर आपको वापस से अपना वो एक्टिव लाइफस्टाइल अचीव करना है तो आपको एक्सरसाइज तो करनी ही पड़ेगी। और उन्होंने मुझे बोला था कि आप नाइन मंथ्स लेके चलिए, नाइन मंथ्स के बाद ही आप रनिंग कर पाएंगे, जॉगिंग कर पाएंगे, वॉक कर पाएंगे या स्पोर्ट्स में जा पाएंगे, मतलब कोई भी चीज़ हो पाएगी वो आफ्टर नाइन मंथ्स। तो नाइन मंथ्स के लिए एकदम भूल जाइए और एक्सरसाइज पर ही फोकस कीजिए। अब जो अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पर कि walker डिसकंटिन्यू होने के बाद अब लोग क्या करते हैं कि स्टिक से चलते हैं, सपोर्ट के साथ चलते हैं, which is good. लेकिन ये गुड कब नहीं होता, तब ये लंबे टाइम के लिए चलने लग जाए। मान लीजिए आपका सेवन टू एट वीक्स के बाद आपका walker डिसकंटिन्यू हो जाता है, राइट। अब उसके बाद लोग क्या करते हैं, उसी चीज़ को फॉलो करने लग जाते हैं, walker के साथ ही चलने लग जाते हैं, मतलब अपनी बॉडी को ऐसी आदत डाल देते हैं कि उनको बिना सपोर्ट के उनसे चला ही नहीं जाता। बट ये चीज़ अच्छी नहीं है। आपको अपने जो माइंड को ना, मतलब मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ, मैंने अपने माइंड को हमेशा से यही सिग्नल दिया कि I am good, I am good, I am good. तो जो चीज़ आप सोचते हैं आप वही चीज़ आप बन जाते हैं। मतलब जो भी आप सोच रहे हैं, राइट, आपने सोचा कि मैं नॉर्मल चल रहा हूँ, नॉर्मल चल रहा हूँ, नॉर्मल चल रहा हूँ, तो आप नॉर्मल ही चलेंगे। अब आप बहुत लोग क्या करते हैं, उनकी जो जैसे एक बोलते हैं ना कि चलने में जो उनकी चाल होती है वो ऐसे रह जाती है या ऐसे रह जाती है, मतलब थोड़ा बहुत उसमें फ़र्क रहता है। अगर आपको नॉर्मली चलना है तो आप नॉर्मल ही अपने आप को कंसिडर करें। ये मत सोचिए कि आपकी सर्जरी हुई है या ये सारी चीज़ें हुई है, वो चीज़ें भूल जाएं, बस अपने माइंड को सिग्नल दो कि भाई मुझे ना सीधा सीधा चलना है। और जैसे आपका walker हटा तो मैं अपना एक्सपीरियंस जो, जो बता देता हूँ, मैंने कोई स्टिक यूज़ नहीं करी थी। Walker हटने के बाद मैंने दो या तीन दिन वॉल सपोर्ट के साथ, वो भी ऐसे ऐसे करके मैं वॉल के सहारे चल रहा था, ये बस।
क्योंकि मैं अपने माइंड को कॉन्टीन्यूसली सिग्नल यही दे रहा था कि मुझे, मैं नॉर्मल हूँ, मैं नॉर्मल हूँ और मैं आराम से चल पा रहा हूँ। तो धीरे धीरे करके मेरा दो तीन दिन में, मैं दो तीन दिन में भी क्या, एक दिन बाद ही, एक या दो दिन बाद मैं अपना नॉर्मल पैरों पे चल रहा था। ऑल्दो आपको दिक्कत होगी और मतलब डर लगता है, क्योंकि आप सोचो ना, आप आठ हफ्तों से, सात या आठ हफ्तों से आप क्या चल रहे थे, आप walker के सहारे चल रहे थे, तो आपकी बॉडी को, आपके माइंड को बताता है कि हाँ मतलब मुझे अपना बैलेंस बनाने की ज़रूरत नहीं है और मेरे पास ऑलरेडी walker है। अब आपको अपनी बॉडी को वापस उस नॉर्मल स्टेट में लाना है, मतलब जब आपकी सर्जरी हुई थी, सर्जरी से पहले वाली स्टेट में, तो वहाँ जाने के लिए आपको अपने माइंड को, आपको जो माइंडसेट है उसको एकदम क्लियर रखना पड़ेगा, तभी आप अच्छे से वॉक कर पाएंगे।
सो मैंने कमेंट देखा कि इसमें ये पूछ रहे हैं कि मैं जब मेरा walker हट गया था, walker मतलब डिसकंटिन्यू हो गया था, तो मैंने कितनी देर वॉक करना स्टार्ट किया। तो इसमें ये बताना चाहूँगा कि मैं जो फिजियो ने उस टाइम सजेस्ट, सजेस्ट किया था, तो उन्होंने ये बोला था कि आप पहले जब आपका ये walker डिसकंटिन्यू करना है तो उनसे ड्यूरेशन पूछी गई कि भाई कितना देर मुझे चलना चाहिए। तो उन्होंने ये बताया था कि आप धीरे धीरे करके वॉक स्टार्ट करो, पहले आप एक मिनट के लिए वॉक कीजिए, दो मिनट के लिए वॉक कीजिए, तीन मिनट के लिए वॉक कीजिए। तो इस तरीके से आप धीरे धीरे करके आप ये चीज़ देखो कि आप है ना नॉर्मल रूटीन में आ चुके हो। कॉन्फिडेंस के साथ आपको वॉक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
कि कॉन्फिडेंस के साथ आप वॉक कैसे कर सकते हैं, इसका सिंपल सा आंसर है, आप बैलेंसिंग एक्सरसाइज जो मैंने अपना एक्सरसाइज वाला वीडियो बनाया था उसके अंदर मैंने बैलेंसिंग एक्सरसाइज बता रखी है। वो एक्सरसाइज ही इसीलिए होती है कि आप बैलेंसिंग के साथ, मतलब नॉर्मली जैसे अब मैं वॉक कर रहा हूँ इस तरीके से, तो इस तरीके से आप अपनी वॉक को कंटिन्यू कर पाएँ। अब मैंने अगली चीज़ क्या नोटिस करी, थोड़ा फ़नी हो सकता है ये, कि लोग है ना गूगल को डॉक्टर मानने लग जाते हैं। लाइक अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की बजाय, या बहुत सारी चीज़ें होती है, ज़रूरी नहीं है कि मतलब डॉक्टर से ही कंसल्ट कर पाएँ। कभी कभार होता है कि डॉक्टर बहुत ज़्यादा दूर रहता है, अपने उनके जहाँ वो रहते हैं कोई 200 किलोमीटर 250 किलोमीटर, और जो मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि मेरी जो एक साल की जर्नी रही है उसके अंदर बताया था मैंने। तो अब होता क्या है कि लोग ना हर चीज़ का आंसर गूगल करने लग जाते हैं, हर चीज़ का आंसर कि हमें यहाँ पेन हो रहा है तो क्या हो सकता है, हमें ये चीज़। अब उसके अंदर ना जो कॉमन चीज़ मेरे को देखने को मिली है कि वहाँ पे बहुत सारे लोगों का पॉइंट आता है कि हमारा, अरे हमारा ACL लूज़ हो जाएगा, हमारा ACL लूज़ हो जाएगा, हमारा ACL लूज़ हो जाएगा। तो इस तरीके से बहुत एक्स वाई जी क्वेरीज होती हैं कि अब, अब हम क्या करें। तो ACL लूज़ ना हो जाए तो वो लोग एक्सरसाइज करना बंद कर देते हैं। अब एक चीज़ मैं बताता हूँ कि जब डॉक्टर्स क्या करते हैं, तब आपके सर्जरी के टाइम पे ना वो आपका जो लिगामेंट, नया जो लिगामेंट बनाते हैं वो इस तरीके से वो मेजर करते हैं कि तब आपकी ये जो जैसे आपका नी है, ठीक है, ये नी आपका फुल बेंड हो पाए, वो इस तरीके से इस तरीके से चला चलाते हैं उसको आपका सर्जरी के टाइम पर। अब ACL लूज़ होने के अलग चांसेस हो सकते हैं, किसी ने मान लो नेक्स्ट डे ही सर्जरी के नेक्स्ट डे पूरे भागने की कोशिश करी हो, तब आपकी बॉडी उस स्टेट में ही नहीं है, उस स्टेज पर ही नहीं आई है, तो उसमें दिक्कत हो सकती है।
तो यहाँ मैं कहना चाहूँगा कि इस चीज़ को ना हमेशा जो भी आपकी क्वेरीज है, आपको मंथली डॉक्टर विजिट पे जाना है, कुछ भी है, तो आप अपने पेपर पे वो सारी क्वेरीज को लिख लें, ठीक है। अब ये नहीं है कि मेरे दिमाग में रहेगा, मैं डॉक्टर के पास जाऊँगा मेरे दिमाग में रहेगा, नहीं, आप उस पेपर पे लिख लो और पेपर पे लिखने के बाद फिर अपने डॉक्टर से बात करो कि मेरे को ये इश्यूज़ हैं, इनका क्या क्या आंसर है, ठीक है। गूगल पे ये सारी चीज़ें मत पढ़ो, क्योंकि गूगल पे क्या होता है, बहुत सारे लोग अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं कि हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ ये हुआ, ए सी एल लूज़ हो सकता है, कुछ भी एक्स वाई ज़ी। तो आपको जो भी है कि देखो, गूगल आपकी क्वेरी सॉल्व नहीं करेगा, सॉल्व जो करेगा जो आपके सर्जन है वो आपकी क्वेरी को सॉल्व करेंगे। तो जो भी कोई दिक्कत है अपने डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि एक दो महीना एक्सरसाइज करी और उसके बाद छोड़ देते हैं, उनको लगता है कि हम ठीक हो गए। बट रियलिटी क्या होती है? रियलिटी ये होती है कि एक दो महीने एक्सरसाइज करने से आपकी recovery नहीं होती। जैसे मैंने पहले बताया कि recovery में आपको नौ महीने के आसपास तो आपको एक्सरसाइज करनी ही होती है। रीज़न क्या होता है, तभी आपका स्ट्रेंथ आपकी गेन होती है, आप बिल्ड होती है स्ट्रेंथ, आपका जो मसल है वो तभी एक अच्छी खासी क्वालिटी पकड़ता है। अब ये तो है नहीं कि आपने एक महीने एक्सरसाइज करी उसमें, अब एक महीने की एक्सरसाइज मैं बताता हूँ क्या होता है, एक महीने की एक्सरसाइज में आपको वीकनेस फील हो सकती है। वीकनेस जैसे कि आपका एसीएल उतना नहीं होगा स्ट्रॉन्ग, राइट। तो शुरू के तीन महीने तो डॉक्टर्स भी कहते हैं कि शुरू के तीन महीने में तो आपको अच्छे से प्रिकॉशंस लेनी है कि उस टाइम आपका एसीएल एकदम नई कंडीशन में होता है, उसको ब्लड सप्लाई होने में बहुत सारी चीज़ें होती हैं और आपकी बॉडी को अडप्ट करने में कि जो आपका एसीएल नया रिकन्स्ट्रक्ट हुआ है उसको नॉर्मल होने में, तो बहुत सारे पॉइंट होते हैं, इस चीज़ का आप ध्यान रखें और एक दो महीने वाले उस चक्कर में ना पड़े। अगर आप चाहते हैं आपकी जो सर्जरी है वो सक्सेसफुल रहे और आपकी जो recovery है वो अच्छे से रहे। टू व्हीलर फोर व्हीलर चलाने में जल्दबाजी दिखाते हैं बहुत लोग। अब जैसे उनकी सर्जरी हुई, उनको एक महीना हुआ और उन्होंने चलाना स्टार्ट कर दिया टू व्हीलर। अब उसका डिसएडवांटेज क्या हो सकता है, क्यों डॉक्टर मना करते हैं कि कहते हैं कि इनिशियल जो आपके थ्री मंथ्स होते हैं ना, उसमें आपके एसीएल को शॉक नहीं लगना चाहिए। अब शॉक कैसे, अब लोगों को लगता है हम धीरे धीरे करके चलाएंगे। अब एक चीज़ बताओ मुझे कि किसी एक्स वाई ज़ी बंदे का एक्सीडेंट हुआ होगा तो उसके दिमाग में भी तो यही रहा होगा ना, कोई जानबूझ के तो एक्सीडेंट करता नहीं है, बाय मिस्टेक ही होता है, राइट। कभी गलती से आपके एसीएल पे गलती से अचानक से मान लो आपने ब्रेक लगा दिया, अगर आप टू व्हीलर राइड कर रहे हैं या फोर व्हीलर राइड कर रहे हैं, कोई आपके गलती से सामने आ गया, तो जो स्ट्रेस होगा आपका जो न्यू एसीएल रिकन्स्ट्रक्ट हुआ है उस पर पड़ सकता है। तो यही रीज़न होता है कि कम से कम कम से कम वो आपको, जो मैं अपना बता देता हूँ कि मेरे को चार से पाँच महीने के बाद तब जाके उन्होंने अलाउ किया था कि हाँ now you can ride, क्योंकि उस तरीके से आपका जो वेट है ना आप उस पर बेयर भी कर पाएंगे और आप नॉर्मली स्मूथली आप राइड भी कर पाएंगे, चाहे आपकी बाइक है या आपकी गाड़ी है उसको आप आराम से चला पाएंगे। डॉक्टर की एडवाइस को अवॉइड करना। अब देखो, सक्सेसफुल recovery के लिए एसीएल की आपको डॉक्टर की एडवाइस लेनी पड़ेगी। आपका जो मंथली रूटीनली जो आपका चेकअप होता है, छः हफ्ते बाद, आठ हफ्ते बाद, उस चीज़ को आपको सीरियसली लेना है। डॉक्टर जैसा बोलते हैं, आपके फिजियोथेरेपिस्ट जैसा बोलते हैं, आप उस चीज़ से फॉलो करें, तब आपकी recovery अच्छे से हो पाएगी। इंसिडेंट बता दो, वो हॉस्पिटल का इंसिडेंट है कि उनकी जो सर्जरी थी वो हुई थी बायोस्क्रू से। यूट्यूब पे उन्होंने वीडियो देखा फाइबर टेप वाला, और फाइबर टेप वाले में ऐसा बोलते हैं कि तीन महीने बाद आप रनिंग स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। और बायोस्क्रू में ये केस होता है छः महीने बाद, आप छः से सात महीने बाद ही आपकी रनिंग स्टार्ट होती है। तो उन्होंने क्या करा, बायोस्क्रू सर्जरी में तीन महीने बाद ही उन्होंने रनिंग स्टार्ट कर दी। अब रनिंग स्टार्ट कर दी तो उनके स्वेलिंग आ गई। अब स्वेलिंग आने के बाद उनको दिक्कत हो गई, फिर आगे आगे उनकी वो इंक्वायरी चलती रही। खैर, तो डॉक्टर की एडवाइस को फॉलो करें। मैं अपना एक इंसिडेंट शेयर कर देता हूँ कि मेरे साथ क्या हुआ था कि जब मैंने रनिंग स्टार्ट करी आफ्टर सेवन मंथ्स, तो मुझे first week was fine, second week में मुझे हल्का सा पेन होने लगा, बट लकीली वो पेन मेरे वुंड के पास था, कोई एसीएल में नहीं था। अब उस टाइम पेन हुआ और हल्की सी हल्का सा स्वेल हो गया था वहाँ पे। तो मैंने तुरंत डॉक्टर को कंसल्ट किया, मेरे सर्जन को कंसल्ट किया आफ्टर वन और टू डेज़। तो उन्होंने कुछ मेडिसिन लिखी और मेडिसिन जो थी मेरे से आठ से दस दिन के आसपास की थी। और दूसरी चीज़ उसमें उन्होंने मेरे से बोला कि दस दिन के लिए रनिंग को है ना अवॉइड करो अभी, आपकी जो बॉडी है ना, आप छः सात महीने बाद रनिंग कर रहे हो तो उसको अडप्ट करने में भी टाइम लगता है, which is fine और कोई बड़ा इशू नहीं है। तो उस टाइम उसके बाद फिर दस दिन बाद फिर मैं अब अभी तक मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं आराम से रनिंग कर रहा हूँ, खेल रहा हूँ, कूद रहा हूँ, सारी चीज़ें कर रहा हूँ। अब देखो जो टैबलेट्स हैं, जो आपको दवाइयाँ हैं, मेडिसिन है, वो आप, मैं देखो उसमें कुछ नहीं बता सकता आपको, क्योंकि मैंने क्या ली है वो तो चीज़ें आप, आपके जो डॉक्टर है वो आपको कंसल्ट करेंगे, क्योंकि अवेलेबिलिटी है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। हाँ, हो सकता है कि जो उसका सॉल्ट है वो सेम रहे, लेकिन ये चीज़ आप किसी से ना पूछें कि आपको टैबलेट क्या खानी है क्या नहीं खानी। टैबलेट वाला डॉक्टर के ऊपर ही छोड़ दीजिए, क्योंकि जो सर्जन है आपके वही आपको अच्छे से बता सकते हैं कि कौन सी टैबलेट लेनी है, कौन सी नहीं लेनी है। बाकी टैबलेट्स का सीन ये रहता है कि एक महीने के आसपास तो आपके स्वेलिंग के लिए, फीवर के लिए एक दो हफ्ते के आसपास, क्योंकि मेडिसिन के इसमें ज़्यादा कोर्स होता नहीं है। उसके बाद जो चलता है आपका विटामिन्स के चलती हैं और कैल्शियम के लिए आपकी जो दवाइयाँ होती है वो चलती है, जो कि एक से डेढ़ महीने दो महीने के आसपास चलती है। वो इकट्ठे आपको डॉक्टर बता देंगे कौन सी आपको लेनी है कौन सी नहीं लेनी है। मेडिसिन का कोर्स है वो डॉक्टर के ऊपर ही छोड़ो, ऑनलाइन सर्च मत करो कि और ख़ुद के डॉक्टर मत बनो। अब recovery के टाइम पे इम्पेशेंट होना, देखो जो recovery का टाइम होता है वो लंबा होता है एसीएल का, ये नहीं है कि बहुत छोटा रहेगा। अब आप उस चीज़ को कैसे अवॉइड कर सकते हैं, आपको बस डे बाय डे वाला स्टेप जो होता है ना, एक प्रोसेस होता है, उसको फॉलो करना है। जैसे कि आपने, जैसे आपका डे वन है, आपका phase one, phase two, phase three, phase four, इस तरीके से फेसेस आते हैं आपके इस ACL recovery के अंदर। तो उस चीज़ को आप पेशेंटली फॉलो करो। I know I can understand कि एक टाइम पे आता है कि यार मैं कब रनिंग कर पाऊँगा, बहुत फ्रस्ट्रेशन वाला वो चीज़ होती है। तो उसके लिए मैं ये चीज़ बताऊँगा कि आप अपने आसपास का जो माहौल है ना उसको पॉजिटिव रखें। हो सकता है आप मोटिवेशनल कोट्स पढ़ें, बुक्स पढ़ें, वीडियोस देखें, तो उस चीज़ में ही आपकी भलाई है। और जब आप अपनी बॉडी को एक जो मेंटली ना अच्छा सिग्नल दोगे, एक पॉजिटिव सिग्नल दोगे, तो उससे क्या होगा, आपकी ही हेल्प होगी, राइट। तो जब आपकी जो recovery होगी और अच्छे से आप उस चीज़ को बढ़ा पाओगे। अब हो सकता है कि बहुत लोग नेगेटिव फील करते हैं कि हमारे जो ACL की recovery है स्लो हो रही है, तो आप इस चीज़ से जज मत कीजिए। आप रेगुलरली एक्सरसाइज कीजिए, डाइट फॉलो कीजिए, तो ईज़िली आपकी सारी recovery का जो प्रोसेस है वो बहुत ही अच्छे से हो जाएगा। अब जब आपकी सर्जरी हो जाती है तो उसके बाद बहुत सारे लोगों के मन में थॉट्स आते हैं और वो रिग्रेट करते हैं कि अरे उस दिन मैं अगर उस वाले रास्ते से ना गया होता तो मेरे साथ ये ना होता, अरे अगर वो एक्स वाई जी पर्सन मेरे को ना बुलाता तो मेरे साथ ये नहीं होता। मतलब बहुत सारे रीज़न होते हैं और उस चीज़ को वो दूसरे को ब्लेम करते हैं। सो मेरे हिसाब से यार देखो, अगर उस टाइम हो सकता है कि आप नहीं गए होते तो ये तो आपको पता नहीं है ना फ्यूचर में क्या होने वाला है। अगर आपको पता होता तो आप क्यों ही जाते। और एक बार आप जो चीज़ हो गई तो उसके बारे में रिग्रेट करने से क्या फ़ायदा। अब जो आपकी सर्जरी हो गई तो बेटर ये चीज़ है ना, आप पॉजिटिव साइड पे फोकस करें, पॉजिटिव पिक्चर पर फोकस करें। अब ये तो नहीं है कि आप उस डिप्रेशन में रहेंगे, रिग्रेट में रहेंगे, मैं ये नहीं करता, तो उससे कुछ तो होने नहीं वाला। अब आपको पता है आपकी जो कंडीशन है आपको उस पर ही काम करना है, आप वापस से तो वो नॉर्मल नहीं हो सकती। तो जो कंडीशन है उस पर आप काम कीजिए। और मैं यही बोलता हूँ कि पॉजिटिव, पॉजिटिव वर्ड ही अपने आप में एक पॉजिटिव है। और जो चीज़ हो चुकी है उस पर रिग्रेट करने की देखो कोई है नहीं, कोई दिक्कत ही नहीं है। आप रिग्रेट कितना भी करते रहो, आप कुछ उस चीज़ के बारे में सिचुएशन को चेंज कर पाओगे। अगर आप कर पाओगे रिग्रेट से तो बेटर है, अदरवाइज़ तो मुझे तो जितना पता है कि रिग्रेट से कुछ नहीं मिलने वाला। बेटर ये है कि अब जो आपकी सिचुएशन है उस पर आप काम करें और अपनी रेगुलरली अपनी फिजियोथेरेपी को कंटिन्यू करें, बेटर करते रहें डे बाय डे, तो आप एकदम ठीक फिट एंड फाइन हो जाओगे। और एम अपना, आपका जो एम है ना वो हमेशा क्लियर रहना चाहिए कि मुझे रनिंग करनी है। सबसे बड़ा है रोग क्या कहेंगे लोग, और लोगों का काम है कहना। आपकी सर्जरी हो गई, अब देखो हर कोई हमारा वेल विशर ही होता है, अब उनका भी कंसर्न होता है कि अरे अभी आपको सर्जरी नहीं करानी चाहिए थी। अब जो चीज़ हो गई, अब आपको पता है, डॉक्टर को पता है और आपके फैमिली को पता है कि आपने अगर ये वाला ऑप्शन चूज़ किया तो यही एक लास्ट ऑप्शन होगा। कोई सर्जरी वगैरह इन सब के चक्करों में जानबूझ के तो पड़ता नहीं है, बट एक स्कोप के लिए हम सर्जरी कराते हैं, अपनी बॉडी को और अच्छे से उस एनवायरनमेंट में ढालने के लिए हम सर्जरी के प्रोसेस के लिए जाते हैं। अब बाहर से लोग आते हैं, आपको दस चीज़ें बोलेंगे कि अरे अभी एज क्या थी, बट ACL के अंदर प्लस पॉइंट यही है कि आपका रिकंस्ट्रक्ट हो जाता है क्योंकि आपके पास एक एज होती है और यंग एज में ही कि recovery इसकी अच्छे से हो जाती है क्योंकि आपकी बॉडी उसको सपोर्ट करती है क्योंकि आपके पास एक एज होती है। तो और बाकी जो लोग बोलते हैं उस चीज़ को आप अवॉइड करें, एक कान से सुने दूसरे कान से निकालें, जैसे बहुत सारी चीज़ों में हम लोग करते हैं। अब एक्सरसाइज करते टाइम हल्का सा पेन फील होता है और उसके बाद क्या करते हैं लोग, एक्सरसाइज करना ही बंद कर देते हैं कि हमें पेन हो रहा है, बट तब बहुत ही स्लाइटली पेन होता है, आपको हल्का पेन होता है तो आप एक्सरसाइज को कंटिन्यू कर सकते हैं। जब अनबियरेबल पेन है, बहुत ज़्यादा पेन है, तो आप डॉक्टर को कंसल्ट करें, किसी की भी ना सुने। अब ये चीज़ मैं कैसे क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरे साथ ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं और इस चीज़ के प्रोसेस से मैं निकल चुका हूँ, क्योंकि मुझे भी हल्का फुल्का पेन होता था। और स्पेशली ये जो पेन है ना, जो पेन की बात करो, ये हमेशा Knee Bending के टाइम पे होता है। तब आप अपना घुटने को मोड़ते हैं, मोड़ने के टाइम पे जब तक आपका घुटना एक फुल रेंज ऑफ मोशन नहीं मिलता तब तक पेन रहेगा। और यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि डेली का टारगेट सेट करना है और डेली ना एक मार्क अपने, जब भी आप नी बेंड करें, अपना नी बेंड करते टाइम एक मार्क सेट कर लें कि आज आपने इस लेवल तक आए हैं तो कल आपको इतना जाना है। ज़्यादा बड़ा टारगेट ना रखें, धीरे धीरे करके छोटे छोटे टारगेट बनाएं और छोटे छोटे टारगेट की हेल्प से उस बड़े टारगेट को in the end of the process आपको पूरा Knee Bending तक आपको full range of motion achieve करना है। अब काफ़ी लोग क्या है कि टेंशन में आ जाते हैं कि उनका जो थाई मसल है वो एकदम श्रिंक हो रहा है, मतलब जो थाई उनकी है वो पतली हो रही है और वो एक्सरसाइज भी कर रहे हैं। तो इसका रीज़न ये होता है कि जो हमारा जो लिगामेंट बनता है वो हैमस्ट्रिंग से बनता है। हैमस्ट्रिंग की हेल्प से ही आपका जो नया एसीएल है वो रिकंस्ट्रक्ट होता है। और दूसरी चीज़ होती है कि हमें इंजरी हुई होती है, जो इंजरी की वजह से जब हमारा जो बेड रेस्ट चल रहा होता है उस टाइम पे हमारा जो श्रिंक होने लगता है जब आपकी सर्जरी हुई होती है। तो उसका रीज़न क्या है, जब आपका नॉर्मल कैसे होगा वो, तो नॉर्मल होने में कम से कम कम से कम आपको नौ से बारह महीने के आसपास लग जाते हैं और हो सकता है थोड़ा ज़्यादा एक डेढ़ साल के आसपास लग जाता है। ठीक है, आप जब एक्सरसाइज करते हैं, एक्सरसाइज करने से ही वो ठीक होता है। जब आप एक्सरसाइज करते चले जाएंगे तो आपका देखेंगे आपको उसमें एक डेवलपमेंट दिखेगा उस मसल के अंदर। दूसरी चीज़ कि टेंशन में नहीं आना कि अरे हमारा तो ये पतला हो गया है, अब हम क्या करें और टेंशन हो रही है, तो टेंशन नहीं लेने वाली बात है, ये नॉर्मल होता है, मेरे साथ भी है, सबके जितने भी एसीएल के पेशेंट होते हैं सबके साथ होता है, को तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है इसके अंदर। वो आप ओवर the time वो आप रिकवर कर लेंगे, आपकी बॉडी उसको रिकवर कर लेगी। अब होता क्या है कि जैसे मान लीजिए आपका लेफ़्ट या राइट दोनों में से जो भी लेग इंजर्ड हुआ है, तो लोग क्या करते हैं कि खाली लेफ़्ट की या राइट की ही एक्सरसाइज करते हैं, इंजर्ड लेग की ही एक्सरसाइज करते हैं, नॉर्मल लेग को भूल जाते हैं। अब समझिए इस चीज़ को कि ये दो पिलर्स हैं आपके, ठीक है, दोनों पे इक्वल वेट है। अब इसमें इंजरी हो गई आपकी, ठीक है। तो इसमें इंजरी होने के बाद तो ये वाला जो इस वाले पैर का स्ट्रेस है वो इस वाले पैर पे चला जाएगा। अब स्ट्रेस क्या डबल बढ़ जाएगा इस पर। तो आपको इसको भी स्ट्रॉन्ग बनाना है और इस वाली लेग को भी स्ट्रॉन्ग बनाना है, दोनों लेग्स को स्ट्रॉन्ग बनाना है। और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए दोनों लेग्स से ही एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। अब लोग क्या करते हैं कि खाली इंजर्ड वाली से करते हैं। इंजर्ड वाली से करना तो करना ही है आपको, लेकिन नॉर्मल वाली से भी करना है, तभी आपकी जो लेग की स्ट्रेंथ है वो गेन होगी, दोनों लेग्स आपकी स्ट्रांग होगी। तब दूसरी वाली लेग पे स्ट्रेस ज़्यादा आ जाएगा तो वो भी तो सही बात नहीं है। और होता क्या है कि जब आपका मेनिस्कस रिपेयर होता है तो आपको walker से एक ही पैर, क्योंकि जो दूसरा वाला लेग होता है वो तो अलाउड नहीं होता छः हफ्ते सात हफ्ते तक, उस पर आप वेट बेयर नहीं कर सकते, तो सारा स्ट्रेस इस वाले लेग पे पड़ता है। और उसके बाद भी पड़ता है, क्योंकि आपकी जो recovery है ना उसमें टाइम लगता है। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप दोनों लेग से ही एक्सरसाइज करें और जितना हो सके दोनों लेग से ही करें। ये ना सोचे कि आलस ना आ जाए, प्रोक्रास्टिनेट ना करे उस चीज़ को लेके कि यार अभी तो हमने इस वाली लेग से कर लिया है और दूसरे वाले लेग को अवॉइड कर देते हैं, और आगे जाके आपको दिक्कत कर सकती है। तो एक्सरसाइज दोनों लेग को आप इक्वली ट्रीट करें। एक्सरसाइज के टाइम पे कट कट की आवाज़ आती है या चलने के टाइम पे कट कट की आवाज़ आती है आफ्टर सर्जरी, तो ये बहुत कॉमन चीज़ है, इससे घबराने वाली बात नहीं है। आप अपने एक्सरसाइज को कंटिन्यू रख सकते हैं, बट हमेशा ध्यान रहे स्वेलिंग है या बहुत ज़्यादा पेन है उस केस में आप डॉक्टर से अपने कंसल्ट कर सकते हैं। अब क्या होता है कि लोग recovery को ना जल्दी एक्सपेक्ट करते हैं, उनको लगता है कि भैया हमारी सर्जरी आज हुई तो हम कल से रनिंग करना स्टार्ट कर दें, तो वो चीज़ ना ही करें तो ज़्यादा बेटर है, आपके लिए बेटर है। इतनी इतनी भी ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशन ना रखें खुद से, एक बॉडी के जो एक नेचुरल प्रोसेस होता है उसको फॉलो होने दे। recovery आपको पता ही है इसके अंदर के नाइन मंथ्स तो आपके कहीं नहीं गए। हाँ, हो सकता है कि अगर आप अच्छे से एक्सरसाइज कर रहे हैं तो जो चीज़ आप नाइन मंथ्स के बाद करने वाले हो सकता है आप सातवें महीने में आठवें महीने में वो आप स्टार्ट कर सकते हैं। तो एकदम रश ना करें, आराम से ईजिली स्मूथली प्रोसेस के साथ बढ़ें और चीज़ों को फॉलो करें। अब बहुत लोग पूछते हैं कि भैया हमें नहीं जाना स्पोर्ट्स में, नहीं करनी को बहुत सारी चीज़ें, तो हम जिम बेस्ड एक्सरसाइज को अवॉइड कर सकते हैं। तो देखो एक्सरसाइज तो यार बॉडी के लिए अच्छी बात है, अच्छी चीज़ होती है, आपके मसल एक्टिव होते हैं। तो मैं तो यही बोलना चाहूँगा, अपना पर्सनल ओपिनियन है मेरा यहाँ पे कि जिम बेस्ड एक्सरसाइज से क्या होता है, और डॉक्टर ने बोला है पर्सनल भी और डॉक्टर की जो एडवाइस है दोनों मिक्स करके बताता हूँ कि डॉक्टर ने मुझे बोला था कि आपका मसल जो है उस हिसाब से स्ट्रांग होगा और आगे जाके कोई दिक्कत नहीं होगी। और फिफ्टी सिक्सटीज़ के जिन लोगों को अर्थराइटिस वाली दिक्कत होती है, तो जो ACL के पेशेंट होते हैं उनको पाँच दस साल पहले वो होनी स्टार्ट हो सकती है, ऐसे केसेस होते हैं। बट डॉक्टर की एडवाइस क्या कहती है यहाँ पे कि वो ये कहते हैं कि अगर आप एक्सरसाइज को कंटिन्यू रखते हैं तो आपको लेट फिफ्टी सिक्सटीज़ में वो जो पेन है अर्थराइटिस वाला वो कम होगा। अब बहुत लोग क्या करते हैं कि Knee Brace हटा देते हैं, बट Knee Brace आपको डिस्कम्फर्ट देता है, आई कैन अंडरस्टैंड, बट जो Knee Brace है वही आपको कंफर्टेबल बनाता है। एक आपकी सर्जरी हुई होती है तो सर्जरी के टाइम पे वो आपको एक सपोर्ट का काम करता है जो Knee Brace होता है आपका। अब लोग क्या करते हैं, रात को सोते टाइम उसको हटा देते हैं, बट वो हटाना नहीं है, जब तक आपको डॉक्टर ना बोले तब तक आपको नहीं हटाना। बस Knee Bending वाली जो एक्सरसाइज होती है उस टाइम पे हटा देते हैं, बाकी और किसी टाइम पे जो डॉक्टर कहते हैं कि उसको पहन के एक्सरसाइज करनी है आपको शुरू के दिनों में, जो आपकी फेस वन वाली एक्सरसाइज होती है उस टाइम पे आपको स्टार्टिंग इनिशियल डेज में ही पहन के करना होता है। तो Knee Brace आपकी हेल्प के लिए, आपको डिस्कम्फर्ट होगा feel, I can understand, but उस चीज़ को आप अवॉइड कर सकते हैं। अब अवॉइड कैसे करेंगे? <laughs> Knee Brace को आपको पहनना है, स्पेशली सोते टाइम तो ज़रूर पहने, क्योंकि सोते टाइम आपको थोड़ा ना पता है कि आप कब करवट ले रहे हैं, कब इधर हो रहा है, कब उधर हो रहे हैं। तो उस चीज़ से एक आपके जो एसीएल को शॉक, जो शॉक लगने वाला होता है उससे बचाने के लिए Knee Brace वहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सो आई होप ये आपको वीडियो पसंद आई हो। कमेंट में ज़रूर बताना नेक्स्ट जो वीडियो है किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं। वैसे मैं सोच रहा हूँ कि क्या प्रिकॉशन लेनी होती है सर्जरी से पहले, उस पर एक वीडियो बनाया जाए। अगर आप चाहते हैं उस पर वीडियो बनाया जाए तो कमेंट में मुझे टाइप करके ज़रूर बताएँ कि हाँ जो प्रिकॉशन लेनी है सर्जरी से पहले, ACL surgery से पहले, तो उस पर एक वीडियो ज़रूर बनाओ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।